नमस्कार, आप देख रहे हैं skynet TV India. पेश है आज के मुख्य समाचार। मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग ने 22 मई को होने वाली राज्य इंजीनियरिंग सेवा और डेंटल सर्जन परीक्षा को स्थगित कर दिया है। हालाँकि इन परीक्षाओं के आयोग ने प्रवेश पत्र भी जारी कर दिए थे, लेकिन बुधवार को हाईकोर्ट का आदेश आने के बाद एमपीपीएससी को इन परीक्षाओं को स्थगित करना पड़ा। रीवा लोकायुक्त पुलिस ने सिंगरौली जिले में दबिश देकर नवानगर थाने में पदस्थ एक भ्रष्टाचारी प्रधान आरक्षक को बेनकाब किया है। लोकायुक्त ने हेड कांस्टेबल को दस हजार की रिश्वत लेते हुए ट्रैप किया गया है। दावा है आरोपी पुलिसकर्मी ने कोल माइंस की गाड़ियों की एंट्री के एवज में रकम मांगी थी। मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान ने मुख्यमंत्री भू अधिकार योजना के अंतर्गत हितग्राहियों को भू अधिकार पत्र एवं स्थायी पट्टे का वितरण किया। सीएम ने कहा कि अपनी तकलीफों को दूर करने के लिए हमने मुख्यमंत्री नगरीय भू अधिकार योजना बनाई। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि मैं सभी से अपील करता हूं कि आपके शहर में अगर कोई बच्चा ऐसा है जो कहीं भीख माँगता है तो वह हम सबके लिए शर्म की बात है। ऐसे बच्चों को समझाइए। कलेक्टर की जवाबदारी है कि तत्काल ऐसे बच्चों के लिए आश्रय की व्यवस्था करें, उसकी पढ़ाई, कपड़े, भोजन आदि के खर्चे की व्यवस्था हम करेंगे। मुख्यमंत्री निवास भोपाल में आयोजित हुआ मछुआ सम्मेलन। मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान ने दी बड़ी सौगातें। सीएम ने कहा कि मछली के बीज उत्पादन, झींगा और मछली पालन के लिए 60% पैसा सरकार देगी। गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने कहा कि मध्य प्रदेश में हिंदू देवी देवताओं और धार्मिक भावनाओं को आहत करने वाली टीका टिप्पणी को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। अगर कोई ऐसा करता है तो उस पर कानूनी कार्रवाई कर उसे जेल भेजा जाएगा। प्रदेश में पिछले 24 घंटों में कोरोना संक्रमण के 45 नए केस आए हैं, वहीं 45 मरीज ठीक हुए हैं। वर्तमान में प्रदेश में कुल एक्टिव केस 236, संक्रमण दर 0.50% और रिकवरी रेट अंठानवे दशमलव सत्तर प्रतिशत है। कल दिन भर की प्रमुख खबरों के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए शुभ रात्रि।